Hello everyone, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम देखेंगे medical terminology से रिलेटेड कुछ और ऐसे prefixes जो डिनोट करते हैं किसी बॉडी पार्ट को। ठीक है, इससे पहले वाले सेशंस में भी हमने ऐसे काफ़ी सारे prefixes ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और हमने बाकी कैटेगरीज भी देखी थी जिसमें हमने देखा कि कौन से ऐसे prefix हैं जो यूज़ होते हैं किसी भी शेप, साइज़, कलर या ऐसी और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ थी जिनको डिनोट करने के लिए। ठीक है, तो ये उसी के कंटिन्यूशन में पार्ट थर्टी थ्री है और ठीक है, तो अब इसमें हम मेनली क्या देखेंगे, आ, उन और ऐसे और prefixes देखेंगे जो डिनोट करते हैं इंफॉर्मेशन बॉडी पार्ट से रिलेटेड। अब क्वेश्चन आता है कि prefix होता क्या है। जो लोग डायरेक्टली इस सेशन को देख रहे हैं उनके लिए मैं रिपीट कर देता हूँ कि prefix एक ऐसा वर्ड होता है जो किसी भी medical terminology के स्टार्टिंग में लगकर वहाँ से उसका कोई मीनिंग प्रोड्यूस करे। ठीक है, और वो हमेशा बिगनिंग में होगा और वहाँ से कोई ना कोई इंफॉर्मेशन डिनोट करेगा जिसके थ्रू आप आइडेंटिफाई कर पाओगे actual meaning of medical terminology का। ठीक है, तो ये हमारा प्रोसेस है। अब हमने देख लिया कि prefix होता क्या है। अब इस सेशन में हम कैसे पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको कुछ prefix एक्सप्लेन करूंगा और उनका मीनिंग बताऊंगा। जब हमें prefix का मीनिंग और क्लियर हो जाएगा उसके बाद में हम उसी से रिलेटेड कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स भी कवर करेंगे जो आइडेंटिफाई करने में हेल्प करेंगे किसी भी terminology को। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहला जो हमारे पास prefix है वो है न्यूरी और Neur/o-। न्यूरी और Neur/o ये prefix कब यूज़ होता है? जब भी आपको किसी नर्व से रिलेटेड कोई डिस्कशन करना हो तो उस केस में हम क्या prefix यूज़ कर सकते हैं। दो prefix है हमारे पास, न्यूरी और Neur/o। ये दोनों ऑल्टरनेटिव नेम ही है। आपको कुछ जगह पे न्यूरी लिखा हुआ मिलेगा, कुछ जगह पे Neur/o लिखा हुआ मिलेगा। बट जहाँ भी ये दोनों कीवर्ड आएंगे, जो जहाँ पे भी दोनों ये prefixes आएंगे नर्व से, तो वहाँ पे डिस्कशन क्या होगा, नर्व से रिलेटेड ही होगा। ठीक है, अब इसके कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। एग्जांपल्स देखना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप किसी भी एग्जाम या किसी भी इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो वहाँ पे आपको इस तरह से कुछ क्वेश्चंस भी लिस्ट डाउन करे हुए मिल सकते हैं जहाँ पे आपको कोई medical terminology दी जाएगी और आपको आइडेंटिफाई करके बताना होगा कि उस terminology का, उस terminology में कौन सा prefix यूज़ हुआ है और इसका क्या मीनिंग है। ठीक है, तो उस चीज़ की प्रैक्टिस करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, हर एक prefix के साथ में कुछ उसके एग्जाम्पल्स भी देख रहे हैं। तो पहला एग्जाम्पल देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है हमारे पास न्यूरोलॉजी। न्यूरोलॉजी न्यूरोलॉजी क्या होता है? ये एक ब्रांच है किसकी, मेडिसिन की, जो डील करती है डिसऑर्डर ऑफ नर्वस सिस्टम।
तो जहाँ भी नर्वस सिस्टम के डिसऑर्डर के रिलेटेड कोई स्टडी हो रही है या कोई ऐसी ब्रांच है मेडिसिन की जो उसी से डील करती है, किससे? नर्वस सिस्टम के डिसऑर्डर से, तो उसको हम किससे डिनोट करेंगे? उसको हम डिनोट करेंगे न्यूरोलॉजी। अब न्यूरोलॉजी क्या है? ये एक पूरी medical terminology है, है ना। बट ये स्टार्ट किससे हो रही है? ये एक ऐसे prefix से स्टार्ट हो रही है जिसको हम बोलेंगे न्यूरो। और न्यूरो जहाँ भी आएगा उसका मतलब है कि डिस्कशन जो है वो नर्व के अराउंड ही है। तो नर्वस सिस्टम की स्टडी हो रही है तो उसको नर्व से ही रिलेट करेंगे हम, और इसीलिए हम जो terminology यूज़ करें डिनोट करने के लिए, तो कंप्लीट terminology तो हो गई न्यूरोलॉजी, और जो prefix उसमें यूज़ हुआ वो हुआ न्यूरो। उसी तरह से अगर अगर हम नेक्स्ट एग्जांपल देखें जो है न्यूरोट्रांसमीटर। न्यूरोट्रांसमीटर न्यूरोट्रांसमीटर क्या होता है? एक chemical substance that transmit nerve impulses between nerve cells. ठीक है, तो ये क्या होता है? एक केमिकल सब्सटेंस होता है जो ट्रांसमिट करता है नर्व के इम्पल्सेस को नर्व्स के अराउंड। ठीक है, तो जब भी नल नर्व्स के बीच में इम्पल्सेस ट्रेवल होते हैं, ट्रांसमिट होते हैं, तो उसको हम किस चीज़ से डिनोट करेंगे? उसको डिनोट करेंगे न्यूरोट्रांसमीटर। तो न्यूरोट्रांसमीटर तो हमारी एक कंप्लीट terminology है, और जो prefix इसमें हम यूज़ कर रहे हैं वो है न्यूरो। ठीक है, नेक्स्ट जो एग्जांपल है हमारे पास वो है न्यूराइटिस। न्यूराइट न्यूराइटिस का मतलब क्या हुआ? इन्फ्लेमेशन ऑफ द नर्व। किसी भी मेडिकल रीजंस की वजह से अगर नर्व्स में इन्फ्लेमेशन शो होता है तो उसको हम डिनोट करेंगे न्यूराइटिस से। ठीक है, और ये भी Neur/o- नर्व से रिलेटेड है, इसलिए हमने prefix यूज़ किया न्यूरी। यहाँ पे हमने न्यूरी यूज़ किया है। लाइकवाइज अगर हम फोर्थ एग्जांपल देखें जो है न्यूरोजेनिक। न्यूरोजेनिक का मतलब क्या हो गया? ऑरिजिनेटिंग इन और caused by the nerve tissue. तो ये कहाँ से ओरिजिनेट होता है? नर्व टिश्यू से, या फिर किसके कॉज के थ्रू होता है? नर्व टिश्यू के कॉज के थ्रू। तो उस चीज़ को हम डिनोट करते हैं किसकी हेल्प से? न्यूरोजेनिक से। ठीक है, अब इन सब एग्जांपल्स को अगर आप वापस से वॉक थ्रू करोगे तो आपको यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ कॉमन मिलेगी इन सब में, वो है नर्व। हर जगह पे हम नर्व से रिलेटेड ही डिस्कशन कर रहे हैं। किसी जगह पे हम स्टडी कर रहे हैं नर्वस सिस्टम की, कहीं पे हम नर्व्स के बीच में ट्रांसमिट होने वाले इम्पल्सेस के बारे में बात कर रहे हैं, कहीं पे हम नर्व्स के इन्फ्लेमेशन की बात कर रहे हैं, या फिर वो कुछ रीज़न देख रहे हैं जहाँ पे ओरिजिनेट होता है कोई भी चीज़ नर्व टिश्यू से, है ना। तो सब में कॉमन नर्व ही है, इसीलिए यहाँ पे जो prefix यूज हो रहा है वो हो रहा है न्यूरी या फिर न्यूरो। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल अगर हम देखें या नेक्स्ट prefix हम देखें तो वो है oculo. Oculo oculo prefix कब यूज होता है? जब भी हम कोई डिस्कशन आई के अराउंड करते हैं, आई से रिलेटेड कोई भी डिस्कशन रहेगा तो वहां पे हम यूज करेंगे prefix oculo. ठीक है, एग्जांपल्स देखते हैं। पहला एग्जांपल है हमारे पास ऑक्यूलिस्ट। ऑक्यूलिस्ट क्या होता है? एन आई स्पेशलिस्ट और ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ठीक है, तो उसको हम किससे डिनोट करते हैं? ऑक्यूलिस्ट से। तो यहाँ पे ये ऑक्यूलिस्ट कौन हुआ? वो स्पेशलिस्ट हुआ, वो डॉक्टर हुआ जो आई का एग्जामिनेशन करता है, आई का ट्रीटमेंट करता है, तो उसको हम बोलेंगे ऑक्यूलिस्ट।
फिर हमारे पास आता है ऑक्यूलोगायरिक। ऑक्यूलोगायरिक का मतलब क्या हुआ? Relating to the rotation of the eye, often used in the context of abnormal eye movement. ठीक है, तो आई के जो एबनॉर्मल आई मूवमेंट होता है, रोटेशन होता है एबनॉर्मल, उसको हम किससे डिनोट करते हैं? ऑक्यूलोगायरिक से, ऑक्यूलोगायरिक से। ठीक है, नेक्स्ट जो एग्जांपल है हमारे पास वो है ऑक्यूलोमोटर नर्व। ऑक्यूलोमोटर नर्व क्या होती है? The third cranial nerve responsible for controlling the movement of the of most eye muscles. ठीक है, तो ये क्या हुआ, एक थर्ड क्रैनियल नर्व है जो जितना भी कंट्रोलिंग होती है, मूवमेंट होती है आई के मसल्स की, उनको कंट्रोल करता है, उनके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और उसे हम डिनोट करते हैं किस टर्मिनोलॉजी से? ऑक्यूलोमोटर नर्व से। और ये स्टार्ट किससे हो रही है? prefix oculo से। ठीक है, लाइकवाइज अगर हम थर्ड एग्जांपल देखें जो है oculo नेजल। oculo नेजल क्या होता है? Pertaining to both the eyes and the nasal nose. अब इन सब एग्जांपल्स में जो कॉमन चीज हमने देखी वो थी oculo. हर जगह पे oculo prefix का यूज हो रहा है। क्यों? क्योंकि हर डिस्कशन आई के अराउंड है। जहाँ भी आई के अराउंड कोई डिस्कशन होगा तो वहाँ पे हम क्या यूज करेंगे? Prefix oculo. इसके और भी बहुत सारे ऑल्टरनेटिव प्रीफिक्सेस हो सकते हैं, जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि एक पर्टिकुलर पार्ट को शो करने के लिए बहुत से ऑल्टरनेटिव prefix भी अवेलेबल हैं, तो हमें वो सब स्टडी करने पड़ेंगे। थर्ड prefix देखते हैं जो है onco. अब onco क्या होता है? onco prefix तब यूज होगा जब भी हमारे पास कोई डिस्कशन होगा ट्यूमर से रिलेटेड, बल्क से रिलेटेड या फिर वॉल्यूम से रिलेटेड। ठीक है, एग्जाम्पल्स क्या हैं? पहला एग्जाम्पल है ऑन्कोलॉजी। ऑन्कोलॉजी क्या होगा? The branch of medicine that deals with the study of treatment of cancer और ट्यूमर्स। ठीक है, तो ये एक ऐसी मेडिसिन है सेपरेट जो ऐसी ब्रांच है मेडिसिन की सेपरेट जो डील करती है किसके साथ में? ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर और ट्यूमर। तो उसको हम किससे डिनोट करेंगे? ऑन्कोलॉजी से। उसी तरह से सेकंड एग्जांपल देखें जो है ऑन्कोजेनिक। ऑन्कोजेनिक का मतलब क्या हुआ? Having the potential to cause the development of tumours. तो जो भी पोटेंशियल होगा किसका कॉज करने का, डेवलपमेंट ऑफ ट्यूमर्स का, तो उसको हम डिनोट करेंगे किससे? ऑन्कोजेनिक से। फिर हमारे पास आता है ऑन्कोलाइट। ऑन्कोलाइट क्या होता है? रेफरिंग टू सब्सटेंसेस और ट्रीटमेंट दैट डिस्ट्रॉय और inhibit the growth of tumours. तो उस सब्सटेंस को हम क्या बोलेंगे? Onco, ऑन्कोलाइटिक। ठीक है, ऑन्कोलाइटिक क्या होगा? रेफरिंग टू सब्सटेंस, सब्सटेंसेस और ट्रीटमेंट दैट डिस्ट्रॉय और inhibit the growth of tumours, तो उसको हम बोलते हैं ऑन्कोलाइटिक।
सिमिलरली अगर कोई सर्जिकल प्रोसीजर परफॉर्म होता है ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर और ट्यूमर्स के लिए तो उसको हम क्या बोलते हैं, onco सर्जरी। Onco सर्जरी जब भी होगा तो उसका मतलब हुआ कि वहाँ पे कोई ना कोई ट्रीटमेंट परफॉर्म हुआ है कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए। अब आप लोगों ने पहले वाले सेशन अगर वॉक थ्रू करे होंगे तो वहाँ पे आपने ये भी देखा होगा कि onco हम यूज़ करते हैं, अ, हम कार से भी यूज़ करते हैं कैंसर से रिलेटेड डिस्कशन के लिए, है ना। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ कर रहे हैं, onco यूज़ कर रहे हैं, तो ये इसका ऑल्टरनेटिव नेम हो गया। तो मेनली onco ही, onco का जो मीनिंग रहता है वो ट्यूमर ही रहता है। I think there is some typing mistake here, bulk और volume, maybe we can remove this और ignore this for now because onco is mainly use for tumour related purposes only. ठीक है, तो आज के सेशन में हमने तीन prefix देखे, Neur/o-, Neur/o से, आई, नर्व से रिलेटेड, आई से रिलेटेड और ट्यूमर से रिलेटेड। तो इस सेशन के लिए इतना ही था। और आज का जो क्वेश्चन वो है what information is provided by the prefix myo और मायलो। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में पुट कर सकते हो, अदरवाइज, अ, आप लास्ट सेशन भी देख सकते हो, वहाँ पे हमने इसको ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो इस सेशन के लिए इतना ही था, नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech sharmit.